स्वागत है आपका लर्नर्स अम्ब्रेला में। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने देखा था Vector Addition का पार्ट वन, जिसमें कि हमने ट्रायंगल लॉ और उसके साथ ही पॉलीगॉन लॉ भी देखा था। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे parallelogram law of Vector Addition। तो बिना किसी देरी के आइए शुरुआत करते हैं हम वेक्टर सीरीज के लेक्चर फाइव की। तो दोस्तों, पैरेललोग्राम लॉ का नाम से ही हमको पता लग रहा है कि इसमें पैरेललोग्राम का यूज होगा। जैसे कि ट्रायंगल लॉ में हम यूज करते थे ट्रायंगल का, दो वेक्टर्स की मदद से एक ट्रायंगल फॉर्म करते थे और उसके बाद हमारी जो तीसरी साइड होती थी वो हमारा रिजल्टेंट वेक्टर होता था। तो आइए सबसे पहले देखते हैं statement of parallelogram law. If we place two vectors at a common point with their tails coinciding and construct a parallelogram using them as adjacent sides, then the diagonal through the common point gives sum of the two vectors while the other diagonal gives subtraction of the two vectors. तो दोस्तों, इस स्टेटमेंट में हमारे पास दो तीन चीजें हैं जो गौर करने वाली हैं। तो सबसे पहली बात कि यहाँ पर हम टेल्स कोइंसाइडिंग की बात कर रहे हैं। तो पिछले वीडियो में हमने यानी कि ट्रायंगल लॉ में देखा था कि हमारे पास दो वेक्टर्स होते थे ए और बी, और उसके बाद हम उनसे एक ट्रायंगल बनाते थे। पर यहाँ पर ट्रायंगल बनाने की मेथड थोड़ी अलग थी। यहाँ पर हम पहले एक वेक्टर बनाते थे ए, ऐसे जहाँ पे वो खत्म होता था वहाँ से हम शुरू करते थे हमारा दूसरा वेक्टर। तो हमारे पास यहाँ पर हेड और टेल का एक कॉमन पॉइंट बनता था, पर हमने यहाँ पर लिखा है टेल्स कोइंसाइडिंग, यानी कि पैरेललोग्राम लॉ का बेसिक फंडा अलग है। यहाँ पर हम बात करते हैं टेल्स की कोइंसाइडिंग की। जैसे कि यहाँ पर अगर हम ए और बी वेक्टर ले लें तो यहाँ पर इनके टेल्स कोइंसाइड होंगे। अब दूसरी बात यह है कि हम यहाँ पर एक पैरेललोग्राम बनाएँगे, वो काफी क्लियर है आपको स्टेटमेंट से, इस तरह से एक पैरेललोग्राम बनेगा। ट्रायंगल लॉ में हमारे पास ऐसा होता था कि एक जो तीसरी साइड होती थी वो हमारी होती थी रिजल्टेंट वेक्टर, जबकि यहाँ पर हमारे पास रिजल्टेंट वेक्टर एक डायगोनल है, कोई साइड नहीं है पैरेललोग्राम की। और ट्रायंगल लॉ में हमें Subtraction का यहाँ पर कुछ नहीं था, लेकिन यहाँ पे हमें पैरेललोग्राम लॉ में Subtraction भी मिल जाता है साथ ही में। तो पैरेललोग्राम लॉ मैं कहूँगा एक अपग्रेड हो सकता है ट्रायंगल लॉ का। तो आइए अब फिगर की मदद से समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये पैरेललोग्राम लॉ काम कैसे करता है। तो अगर हमारे पास एक वेक्टर है ए और एक दूसरा वेक्टर है बी, अब अगर हम इन दोनों वेक्टर्स को जोड़ते हैं तो हमारे पास पैरेललोग्राम लॉ से इस तरह का कुछ आएगा। ये है हमारा ए वेक्टर, और आप जानते हो कि ये सब फ्री वेक्टर्स हैं, तो हम जैसे चाहे इनको मूव कर सकते हैं। हमारा बी वेक्टर, अब अगर हम इनसे पैरेललोग्राम बनाएँ तो वो कुछ इस तरह से बनेगा।
और ये रहा हमारा पैरेललोग्राम, थोड़ा सा बाहर चला गया ये। और अब हम बात करते हैं इसके डायगोनल की। तो डायगोनल हमारा इस तरह से बनेगा जिसको कि हम रिजल्टेंट वेक्टर कहेंगे, और ये रिजल्टेंट वेक्टर ही होगा r equals to A plus B. Resultant vector हमें देगा sum of the two vectors. अब बात करते हैं हमारे Subtraction की। तो Subtraction में हम इस तरह से एक दूसरा डायगोनल बनाएंगे जो स्मॉलर डायगोनल है, उसको हम नाम दे देते हैं d, और ये d vector हमें देगा subtraction of A and B। पर अब यहाँ पर एक कंफ्यूजन बनता है कि हम d equal to A minus B लिखें या फिर b minus A लिखें, आखिर कौन सा सही होगा? दोनों तो सही हो नहीं सकते ऑब्वियसली। तो यहाँ पर हमको मदद लेनी पड़ती है ट्रायंगल लॉ की। तो ट्रायंगल लॉ में क्या होता था कि हम दो वेक्टर्स को जहां पे एक खत्म होता है दूसरा वेक्टर वहां से शुरू करते हैं, और जो तीसरी साइड होगी ट्रायंगल की वो हमें देगी उन दोनों वेक्टर्स का सम। तो यहाँ पर आप मेरे साथ देखिएगा मैं सही लिख रहा हूँ कि नहीं। B plus D equal to A, क्योंकि यहाँ पे यहाँ से B एक सेंस में है, फिर उसी सेंस में D भी गया, पर आप देख सकते हो A उल्टा है, A यहाँ से शुरू कर यहाँ पर खत्म हो गया। तो यहाँ पर हमारा जो A vector होगा वो इन सब का रिजल्टेंट है। तो हम यहाँ पर क्लियरली लिख सकते हैं D equal to A minus B। तो यहाँ पर D equal to A minus B लिख सकते हो। अब मुझे ये कहने की जरूरत तो नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर हम इस D की डायरेक्शन को उल्टा कर दें तो ये क्या हो जाएगा, तब ये हो जाएगा B minus A। Okay, तो ये हमारा इस डायरेक्शन को पलटने पे होगा। चलिए मैथमेटिकल एनालिसिस करते हैं हम पैरेललोग्राम लॉ का। मैथमेटिकल एनालिसिस बहुत ही सिमिलर होने वाला है ट्रायंगल लॉ का। आप अगर सिर्फ क्वेश्चंस के लिए पढ़ रहे हो तो आप इस पार्ट को स्किप भी कर सकते हो, पर मैं ये रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि डेरिवेशंस हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करने के लिए। तो आइए देखते हैं हम डेरिवेशन। हमारे पास दो वेक्टर्स हैं, पहला वेक्टर है ए, दूसरा वेक्टर है हमारे पास बी वेक्टर। अब इनसे हम एक पैरेललोग्राम बनाएंगे। ओके, मेरी ड्राइंग थोड़ी सी गंदी है तो आप थोड़ा सा बेयर करिएगा मेरे साथ। अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर पैरेललोग्राम के साथ यहां से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे। आपको आगे समझ आएगा कि इसकी क्या जरूरत है। ओके, तो हम जानते हैं रिजल्टेंट वेक्टर क्या होगा, ये होगा रिजल्टेंट वेक्टर। यहाँ पे मैं आपको Subtraction डिराइव नहीं करके दूंगा क्योंकि वो ट्रायंगल लॉ का ही पार्ट है और वो उसको आप खुद से भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हम सिर्फ इस रिजल्टेंट वेक्टर को डिराइव करेंगे। अब हम सारे पॉइंट्स के नाम लिख लेते हैं। ये है हमारा ए, बी, ये है सी, डी और इस आखिरी वाले पॉइंट को ई लिख सकते हैं। और ये एंगल जो है वो है 90 डिग्री, क्योंकि हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है। दोस्तों अब हम दो तीन चीजें पहले क्लियर कर लेते हैं कि हमारे पास magnitude of A equal to हम डायरेक्टली ए लिख सकते हैं, मैग्नीट्यूड ऑफ बी हम डायरेक्टली बी लिख सकते हैं, और मैग्नीट्यूड ऑफ जो रिजल्टेंट वेक्टर यानी कि आर है उसको हम डायरेक्टली आर लिख सकते हैं। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं कुछ और चीजों की कि ये एंगल जो है ये अल्फा है और ये अल्फा हमारा रिजल्टेंट वेक्टर ए वेक्टर के साथ बना रहा है और ए और बी के बीच का जो एंगल है वो है थीटा। और अगर हम यहाँ पर कॉरिस्पॉन्डिंग एंगल यानी कि जब दो लाइंस पैरेलल होती हैं तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होते हैं, ये हम जानते हैं, ये हमने लाइंस की प्रॉपर्टीज में पढ़ रखा है। तो ये बी और ये बी ये दोनों पैरेलल हैं, तो ये एंगल भी थीटा ही होगा और ये भी बी वेक्टर ही होगा। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं ट्रायंगल, सबसे पहले ट्रायंगल BCE में, आखिर BCE में क्या होगा। तो आप जानते हो कॉस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा इक्वल टू होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस। तो ट्रायंगल BCE में आपको बेस कौन सा दिख रहा है, ये BE दिख रहा है, BE ये हो गया हमारा बेस, और हाइपोटेनस होगा हमारे पास B। इसका सिर्फ हम मैग्नीट्यूड लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे सिर्फ लाइन लेनी है हमें। तो BE equals to B cos theta आ गया हमारे पास। वहीं अगर हम बात करें साइन थीटा की, तो साइन थीटा हमारे पास होगा CE upon B, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो CE की वैल्यू आ जाती है हमारे पास B sine theta. चलिए अब हम बात करते हैं ट्रायंगल ACE में। ट्रायंगल ACE बहुत ही सिंपल सा डेरिवेशन है, आपको ज्यादा दिमाग लगाने की यहाँ पे जरूरत पड़ेगी ही नहीं। तो हम ट्रायंगल ACE में हम देखते हैं तो ये पूरी जो साइड है AE, ये पूरी जो साइड है CE, और ये साइड ये है AC, और ये, तो ये AC है या हाइपोटेनस है, CE perpendicular है और AE हमारे पास बेस है। तो अगर हम AE का स्क्वायर कर दें, CE का स्क्वायर कर दें और इन दोनों को अगर जोड़ दें तो हमारे पास आएगा AC का स्क्वायर। ये है पाइथागोरस थ्योरम, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम पर बहुत ही इजी थ्योरम जो हम हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं अपने स्कूल्स में, मैथमेटिक्स में, ये हमेशा प्रिवेलेंट रहा है। तो A की वैल्यू अगर हम पुट करें तो ये होगा A B plus B E। तो AB हम जानते हैं क्या है, A vector है जिसको कि हम AB लिख सकते हैं। ओके, यहाँ पर BE की value A B plus B E है तो BE की वैल्यू हमने पहले कैलकुलेट कर ली है, ये है बी कॉस थीटा। अब इसका स्क्वायर कर देते हैं हम, हम वही C की वैल्यू हमने पहले ही कैलकुलेट कर रखी है, ये है बी साइन थीटा, इसका भी स्क्वायर।
और ए सी क्या है हमारे पास, ए सी का तो हमें निकालना ही है, ये है आर, तो ये है आर स्क्वायर. तो यहाँ पर अगर मैं एल एच एस और आर एच एस को पलट दूं तो यहाँ पे हो जाएगा आर स्क्वायर इक्वल टू, अब मैं इस पूरे होल स्क्वायर को खोल रहा हूं तो ये क्या हो जाएगा, ए का square plus B cos theta का स्क्वायर क्या हो जाएगा, B square cos square theta. और फिर क्या होता है टू ए बी, तो यहाँ पर बी क्या है, बी कॉस थीटा है, तो two A B cos theta हो जाएगा हमारे पास। ओके, और वहीं अगर मैं इसे बस डायरेक्टली स्क्वायर करके लिख दूं तो ये हो जाएगा B square sine square theta. तो यहाँ पर आर स्क्वायर की value R square equal to A square plus, अब हम कुछ यहाँ पर थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री लगाएंगे, बहुत ही सिंपल है। बी स्क्वायर अगर हम कॉमन ले लें तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, B square common cos square theta plus sine square theta, इन दोनों में हमने कॉमन ले लिया और यहाँ पर हमारे पास आगे बचेगा two A B cos theta. और हम जानते हैं ट्रिग्नोमेट्री से, बहुत ही एलिमेंट्री लेवल की ट्रिग्नोमेट्री है, cos square theta plus sine square theta equal to one होता है। तो हम डायरेक्टली यहाँ लिख देंगे R square equal to A square plus B square plus two A B cos theta, बहुत ही सिंपली। अब हमारे पास मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर आ गया जो कि आर है, इसको हम लिख सकते हैं R equal to root over A square plus B square plus two A B cos theta. और ये हमारे पास सेम रिजल्ट आ गया जो हमने ट्रायंगल लॉ में कैलकुलेट किया था। तो यहाँ पर कुछ भी डिफरेंस नहीं है इस पूरे रिजल्ट में, एकदम सेम डिट्टो वही रिजल्ट है और होना भी चाहिए क्योंकि हम वेक्टर्स तो दो ही जोड़ रहे हैं, तो सेम रिजल्ट आना लाजमी ही है। तो ये हमारे पास रिजल्टेंट वेक्टर का मैग्नीट्यूड आ गया। पर ध्यान दीजिए अभी मैंने क्या बोला, रिजल्टेंट वेक्टर, तो वेक्टर है तो उसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड तो होगा नहीं, उसके पास क्या होगी, एक डायरेक्शन भी होगी। तो अब उस डायरेक्शन को हम कैलकुलेट करते हैं। तो डायरेक्शन कैलकुलेट करने के लिए हमने पहले ही एज्यूम कर लिया था कि आर वेक्टर यानी कि रिजल्टेंट वेक्टर एंगल अल्फा बना रहा है हमारे ए वेक्टर के साथ, तो हमें बस एंगल अल्फा कैलकुलेट करना है। तो आप फिर से ध्यान दीजिए ट्रायंगल ए सी ई में tan अल्फा की वैल्यू क्या होगी। अब tan की वैल्यू क्या होती है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये हो जाएगा सी ई जो कि है परपेंडिकुलर अपॉन बेस यानी कि ए ई, ए ई। अब मैं डायरेक्टली यहाँ पर A B plus B E लिख सकता हूँ क्योंकि A equal to A B plus B E है, हमें क्लियरली दिख रहा है। tan अल्फा इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, सी ई, सी की वैल्यू हमने पहले ही कैलकुलेट कर रखी है, ये है बी साइन थीटा। अगर आपको याद नहीं हो तो आप थोड़ा सा वीडियो पीछे करके देख सकते हो। और ए बी के वैल्यू हमारे पास दी हुई है ए और बी है बी कॉस थीटा। तो सिंपली हमारे पास अल्फा की वैल्यू क्या आ गई, alpha equal to tan inverse B sine theta upon A plus B cos theta. बहुत ही एलिगेंट रिजल्ट है ये, और इसको भी आपको याद रखना चाहिए। और ये सेम फॉर्मूला हमने पिछले वीडियो में भी डिराइव किया था, कुछ डिफरेंस नहीं है यहाँ पर। तो हमारे पास रिजल्टेंट वेक्टर का मैग्नीट्यूड भी आ गया और हमारे पास उसका एंगल भी आ गया हमारे ए वेक्टर के साथ। यहाँ पे सिमिलरली आप अगर चाहो तो एंगल बी के साथ भी कोई एंगल बीटा आप निकाल सकते हो। यहाँ पे बस आपको परपेंडिकुलर लाइन यहाँ से देनी पड़ेगी और फिर आपको ट्रायंगल में थोड़ा सा बस टेन अल्फा निकालना पड़ेगा या फिर टेन बीटा निकालना पड़ेगा। तो और कुछ नहीं है यहाँ पर, बहुत ही सिंपल पाइथागोरस थ्योरम और एलिमेंट्री ज्योमेट्री का बस हम यूज करते हैं यहाँ पर, और कुछ नहीं है। तो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स में हमारे पास होगा। केस वन में हम देखेंगे वेक्टर्स ऑफ इक्वल मैग्नीट्यूड। तो रिजल्टेंट वेक्टर का हमने जो पिछली स्लाइड में ही फॉर्मूला कैलकुलेट किया है वो है r equal to root over A square plus B square plus two A B cos theta. अब ध्यान से देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, वेक्टर्स ऑफ इक्वल मैग्नीट्यूड, यानी कि ए और बी का मैग्नीट्यूड सेम है, तो हम ए इक्वल टू बी लिख सकते हैं और हम बी को ए से रिप्लेस कर देते हैं यहाँ पर, और कुछ नहीं। तो आर इक्वल टू हम लिख सकते हैं root over A square plus A square plus two A square, क्योंकि हमने बी को ए से रिप्लेस कर दिया है। ये हो गया कॉस थीटा। अब कुछ नहीं है यहाँ पर, बस हम कॉमन ले लेते हैं टू ए स्क्वायर। इन दोनों को जोड़कर हमारे पास टू ए स्क्वायर बनता है, तो हमने कॉमन ले लिया और यहाँ पर हमारे पास आ गया two A square into one plus cos theta. अब हमारे पास एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी होती है one plus cos theta equal to two cos square theta upon two. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और फेमस रिजल्ट है। अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप इसे अभी यहाँ पर यूज कर लो। इस वेक्टर सीरीज के बाद हम बेसिक मैथमेटिक्स की सीरीज में इन सभी फॉर्मूला को सीखेंगे और हम इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीजें बेसिक मैथमेटिक्स में जो कि हमें इस पूरे कोर्स में यानी कि जेई सिलेबस में काम आने वाली है। तो हमें बस अभी यहाँ पर इसको यूज कर लेना है। तो ये हो जाएगा root over two A square, यहाँ पर हम two into cos square theta upon two लिख सकते हैं। अब हम सबको रूट से बाहर ले आएंगे तो टू इंटू टू ए हमारे पास रूट के बाहर आएगा तो ये टू ही बच जाएगा, ए स्क्वायर अगर बाहर आएगा तो ये बच जाएगा और ये cos square theta by two है तो ये सिर्फ कॉस थीटा अपॉन टू बच जाएगा। तो बहुत ही एलिगेंट सा रिजल्ट है। ये हो जाएगा हमारे पास r equal to two A cos theta upon two, बहुत ही सिंपल सा रिजल्ट है। चलिए अब हम बात करते हैं एक और स्पेशल केस की। तो आइए देखते हैं इसमें आखिर ऐसा क्या खास है कि 120 डिग्री पे हमें एक स्पेशल केस मिल गया। तो अगर हम बस सिंपली यहाँ पर 120 डिग्री सब्सटीट्यूट कर दें थीटा की जगह पर, two A cos 120 degree upon two directly 60 degree हो जाता है। और हम जानते हैं कॉस 60 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, वन बाई टू। तो ये टू टू कैंसिल, यानी कि हमारे पास मिल गया R equals to A, यानी कि रिजल्टेंट वेक्टर हमारे वेक्टर के मैग्नीट्यूड के बराबर ही आ गया। तो ये बहुत ही सिंपल सा रिजल्ट है, आपको तुरंत क्वेश्चन सॉल्व करने में काफी मदद मिलेगी अगर आप ये 120 डिग्री वाला फॉर्मूला याद रख लेते हो। दोस्तों हमने अभी तक जितना भी पढ़ा है तो ये सब किस चीज के लिए, ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, चाहे वो रियल वर्ल्ड की हो या फिक्शनल हो या फिर जेई की क्यों ना हो। तो हम अभी यहाँ पे एक प्रॉब्लम सॉल्व करके देखेंगे कि आखिर हम उस सारे कॉन्सेप्ट को कैसे अप्लाई करेंगे क्वेश्चंस में। तो हमारा क्वेश्चन ये कहता है two forces act on a block at an angle of 60 degree. If magnitude of both the forces is 60 newtons and the mass of block is 2 kg, find the acceleration of the block. तो आपको यहाँ पे सबसे पहले फॉर्मूला देखना होगा न्यूटन सेकेंड लॉ का। तो न्यूटन सेकेंड लॉ हम जानते हैं क्या होता है, F equal to M A. ये है हमारे पास न्यूटन सेकेंड लॉ। तो यहाँ से हम A equal to F upon M लिख सकते हैं। तो ये हमारे पास एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आ गया। ध्यान रखिएगा ये दोनों वेक्टर क्वांटिटीज हैं, एक्सेलरेशन और फोर्स। अब हम इसे देखते हैं कि यहाँ पर फोर्सेस कैसे एक्ट कर रहे हैं। हमारे पास एक ब्लॉक है जिसपे हम मान लेते हैं दो फोर्सेस है, एक है F1, F1 को मैं F vector ही लिखूंगा क्योंकि हमारे पास दिया हुआ है दोनों वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड सेम ही है, और एक दूसरा वेक्टर है फिर से F, ये दोनों एक्ट कर रहे हैं, ये एंगल थीटा है और थीटा इक्वल टू 60 डिग्रीज है, 60 डिग्रीज थीटा। तो अब इन दोनों का हमें सबसे पहले रिजल्टेंट वेक्टर निकालना होगा जो कि कुछ बीच से पास करेगा अगर हम पैरेललोग्राम लॉ से देखें तो आर वेक्टर। तो अगर हम आर वेक्टर की बात करें और हमारे पास एंगल दिया हुआ है 60 डिग्री, अगर हम पिछले स्लाइड की जो रिजल्ट है जिसमें हमने निकाला था वेक्टर्स ऑफ इक्वल मैग्नीट्यूड के लिए, अगर डायरेक्टली उसको यूज कर लें तो वो था two A cos theta by two. तो यहाँ पर हम ए की जगह एफ और थीटा की जगह 60 डिग्री रख दें तो ये क्या होगा, तो टू इंटू सिक्सटी, क्योंकि एफ की वैल्यू 60 न्यूटन है, कॉस 60 डिग्री बाय टू हो जाएगा कॉस 30 डिग्री, इसके वैल्यू हमें पता होती है, ये होती है रूट थ्री अपॉन टू। तो हम अगर देखें तो ये हमारे पास आ जाएगा one twenty into root three by two equal to sixty root three newton, यानी कि रिजल्टेंट वेक्टर का हमारे पास आ गया है मैग्नीट्यूड। पर यहाँ पर हमारे पास सिर्फ मैग्नीट्यूड से काम नहीं चलेगा, हमें डायरेक्शन भी चाहिए क्योंकि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो अगर हम इस डायरेक्शन को अल्फा मान लें तो अल्फा हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, टेन अल्फा इक्वल टू क्या होता है, B sine theta upon A plus B cos theta. पर यहाँ पर बी और ए दोनों सेम है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है और दोनों एफ के बराबर है। तो हम यहाँ पे लिखें तो F sine theta upon F plus F cos theta.
और इसको हम फिर से कैलकुलेट करते हैं तो F की वैल्यू है 60, साइन थीटा हमारे पास साइन 60 डिग्री हो जाएगा, जिसको मैं डायरेक्टली यहाँ पर लिख दे रहा हूँ रूट थ्री बाई टू होता है। यहाँ पर फिर से 60 plus sixty into cos theta की वैल्यू कॉस थीटा यानी कि कॉस 60 डिग्री, और ये होता है वन बाई टू, ये हमें जानते हैं। इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास फिर से ये टू से 60 कैंसिल थर्टी रूट थ्री, और यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो ये नीचे 90 आ जाएगा। और यहाँ पे फिर से कैंसिल आउट किया तो हमने रूट थ्री अपॉन थ्री, तो इसको मैं फिर से थोड़ा सा इवेलुएट करूँ तो ये आ जाएगा वन अपॉन रूट थ्री। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि टेन अल्फा की value one upon root three आ रही है। अब आप चाहो तो यहाँ पर directly alpha equal to tan inverse one upon root three लिख के छोड़ सकते हो, पर हम जानते हैं टेन के किस एंगल के लिए one upon root three value आती है, तो अल्फा होता है थर्टी डिग्री। ये आपको याद रह जाए तो अच्छा, नहीं भी रहे तो आप सीधा alpha equal to tan inverse one upon root three लिखकर छोड़ सकते हो। इसमें कोई भी गलती नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ से भी छोड़ सकते हो। पर अगर आंसर में ऑप्शंस में ये दिया रखा है तो आपको ये वैल्यूज याद होनी चाहिए, बहुत ही स्टैंडर्ड वैल्यूज है। चलिए अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं हमारे एक्सेलरेशन की वैल्यू। एक्सेलरेशन इक्वल टू होता है फोर्स अपॉन मास। फोर्स की वैल्यू हमने पहले ही निकाल रखी है sixty root three upon mass की वैल्यू हमें दी हुई है टू के जीज, तो ये हो गया थर्टी रूट थ्री। और एक्सेलरेशन का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो ये एक्सेलरेशन की हमें वैल्यू मिल गई। ये है मैग्नीट्यूड। और अगर हम देखें रिजल्टेंट जो फोर्स है तो इसी डायरेक्शन में होगा हमारा एक्सेलरेशन, क्योंकि फोर्स और एक्सेलरेशन का डायरेक्शन सेम ही है। तो अल्फा इक्वल टू थर्टी डिग्री, तो ये हमारा फाइनल आंसर आ जाता है। दोस्तों ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, पर अगर आप अभी तक हमारे साथ हो तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा तरह से Vector Addition समझ में आ गया होगा, आपको कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं रही होगी। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम रह गई हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कभी भी जब चाहो पूछ सकते हो, या फिर आप हमारे ईमेल आईडी पे मेल कर सकते हो learners umbrella at Gmail dot com, या फिर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो जहां पर हम लाइव डाउट्स ले सकते हैं आपके आराम से। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।